नमस्कार दोस्तों, मैं Nirmala आज आपके लिए लेके आई हूँ एट्थ क्लास की Sst की बुक से रिलेटेड क्वेश्चन, यानी कि जो पार्ट के अंत में जो लास्ट में क्वेश्चन होते हैं वो लेके आई हूँ, जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। आपको पता है कि REET में डायरेक्ट कह दिया गया है, सिलेबस में बताया गया है कि आपके सिक्स टू टेंथ की जो बुक्स है उनमें से क्वेश्चन बनेंगे और वैसे ही बनेंगे। तो चलिए देखते हैं आज क्या क्वेश्चन है। वैसे ये क्वेश्चन सोलह के समथिंग है। जैसे पहला है, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत से नहीं मिलती है? नेपाल, भूटान, ईरान, म्यांमार। तो किसकी नहीं मिलती है? तो आपको पता होगा भारत से जो सीमा मिलती है वो सात देशों की मिलती है। कितनों की मिलती है? सात की। सात कौन कौन से देखना, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, है ना, और लास्ट में आ जाता है म्यांमार। कितने हो गए? One two three four five six seven, यानी सात देशों की सीमा हमारे भारत से मिलती है। तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा? स, ईरान नहीं मिलता है। अगला देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा देश है, यानी दूसरे नंबर का जो सबसे बड़ा देश है किसकी दृष्टि से? जनसंख्या की दृष्टि से। तो कौन सा है? चीन, भारत, अमेरिका, जापान। तो कौन सा हो जाएगा? भारत। कौन सा हो जाएगा? भारत आंसर है। और पहला कौन सा है? चीन। अब एक क्वेश्चन ये बनता है कि भारत जनसंख्या की दृष्टि से तो दूसरा है, लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से हो जाएगा सातवां। कौन सा हो जाएगा? सातवां। अगला देखिए, राजस्थान को कितने भौतिक प्रदेशों में विभाजित किया जाता है? चार, पाँच, तीन, दो। कितने में किया जाता है? तो ये किया जाएगा चार में। कौन कौन से? एक आ जाता है थार का मरुस्थल, एक आ जाता है उत्तरी पूर्वी मैदान, है ना, उत्तरी पूर्वी मैदान, एक आ जाएगा हाड़ौती का पठार, है ना, जिसको हम दक्षिणी पूर्वी, सॉरी हाड़ौती का पठार जिसको हम दक्षिणी पूर्वी पठार भी कहते हैं, और एक आ जाएगा आपके अरावली पर्वतमाला। कितने हो गए? फोर। थार मरुस्थल, उत्तरी पूर्वी मैदान, हाड़ौती का मैदान या हाड़ौती का पठार या अरावली पर्वतमाला। अगला देखिए, राजस्थान में माउंट आबू के सबसे ठंडा रहने का प्रमुख कारण है। क्या कारण है? पथरीला धरातल, अधिक ऊंचाई, अधिक वर्षा या जल स्रोत। तो क्या हो जाएगा वहाँ पे? अधिक ऊंचाई। ठंडा रहने का कारण है अधिक ऊंचाई। अब ये क्वेश्चन है कि राजस्थान में जो सबसे ठंडा स्थान है वो कौन सा हो जाएगा? माउंट आबू। कौन सा हो जाएगा? माउंट आबू स्थान।
और यह कह सकते हैं जहाँ पर स्थान में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है राजस्थान में, कहाँ पर? माउंट आबू। अब माउंट आबू तो क्या स्थान है, लेकिन जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, वो कौन सा है? झालावाड़, जहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है। अगला देखिए, बनास व बेड़च किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? सहायक नदियाँ पूछा है और नदियों से एक या दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं। तो देखिए किसकी सहायक नदी है? चंबल की, लूनी, बाणगंगा, माही। तो जो बनास व बेड़च है वे किसकी नदियाँ हैं? वह चंबल की सहायक नदियाँ हैं। ओके, अगला देखिए, सोम कमला अम्बा परियोजना स्थित है। सोम कमला अम्बा जो परियोजना है कहाँ स्थित है? बाड़मेर में, डूंगरपुर में, उदयपुर में या कोटा में? तो कहाँ है? डूंगरपुर में। कहाँ है स्थित? डूंगरपुर में। तो आंसर हो जाएगा ब। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? खरीफ की फसल बतानी है, कौन सी है? गेहूं, मक्का, चना, सरसों। तो कौन सी हो जाएगी खरीफ की फसल? मक्का हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? मक्का हो जाएगी। और बाकी गेहूं, चना, सरसों को किसकी फसल है? ये रबी की फसल है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी तिलहन फसल है? तिलहन फसल, तिलहन यानी जिनसे तेल निकलता है, तेल बनता है। मक्का, गेहूं, सरसों, चना। तो कौन सी हो जाएगी? चना, यानी आंसर हो जाएगा स। अगला देखिए, निम्नलिखित में से अधात्विक खनिज है। संगमरमर, लोहा, सोना, तांबा। संगमरमर, लोहा, सोना, तांबा। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? संगमरमर। कौन सा हो जाएगा? संगमरमर इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किस राज्य को खनिजों का अजायब घर कहा जाता है? झारखंड, उड़ीसा, राजस्थान, कर्नाटक। तो किसे कहते हैं? राजस्थान को कहते हैं खनिजों का अजायब घर। क्यों कहते हैं? क्योंकि राजस्थान में लगभग लगभग सभी तरह के जो खनिज वो पाए जाते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग खनिज आधारित है? कौन सा उद्योग खनिज आधारित है तो वो बताना है। सूती वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, चमड़ा उद्योग या शक्कर उद्योग। तो कौन सा हो जाएगा खनिज आधारित? ये हो जाएगा सीमेंट उद्योग। कौन सा हो जाएगा? सीमेंट उद्योग। अगला देखिए, किस उद्योग को मौसमी उद्योग कहा जाता है? आभूषण उद्योग को, ग्रेनाइट उद्योग को, शक्कर उद्योग को या डेयरी उद्योग को। तो किसे कहा जाता है मौसमी उद्योग? शक्कर उद्योग को ही मौसमी उद्योग भी कहा जाता है। तो आंसर हो जाएगा स। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति है।
क्या पूछा है? सबसे प्राचीन जनजाति भील, मीणा, गरासिया या सहरिया। तो कौन सी हो जाएगी? भील। कौन सी हो जाएगी? भील है जो सबसे प्राचीन जनसंख्या है, सॉरी जनजाति है। लेकिन राजस्थान में सर्वाधिक जनजाति कौन सी पाई जाती है, कौन सी निवास करती है? तो वो करती है मीणा। कौन सी करती है? मीणा। सहरिया देखिए, सहरिया एकमात्र राजस्थान की एकमात्र ऐसी जनजाति है, एकमात्र ऐसी जनजाति है जिसे भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया है। कौन सी आदिम जनजाति की जो सूची है उसमें शामिल किया गया है राजस्थान की एकमात्र जनजाति की, और कौन सी वो? सहरिया। लेकिन इसका आंसर क्या है? राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति भील। अगला देखिए, राजस्थान की किस भौतिक विभाग में जनसंख्या घनत्व राजस्थान के के हो जाएगा, राजस्थान के किस भौतिक विभाग में जनसंख्या घनत्व सबसे कम पाया जाता है? पूर्वी मैदान, मरुस्थलीय प्रदेश, हाड़ौती पठार या अरावली पर्वतमाला। तो जनसंख्या घनत्व कहाँ पर सबसे कम है और कहाँ पर सबसे ज़्यादा है? तो यहाँ पे पूछा है कम वाला, तो कम कहाँ पर हो जाएगा? मरुस्थल प्रदेश में। कहाँ है? मरुस्थल प्रदेश। लेकिन क्षेत्रफल दृष्टि से जो भौतिक विभाग है वो मरुस्थल है, क्षेत्रफल दृष्टि से बड़ा है, लेकिन जनसंख्या जो जनसंख्या घनत्व है उसकी दृष्टि से कम यहाँ पर पाई जाती है और ज़्यादा ज़्यादा पाई जाती है पूर्वी मैदान में। जो जनसंख्या घनत्व है वो ज़्यादा कहाँ का है? पूर्वी मैदान का है, और कम कहाँ का है? मरुस्थलीय प्रदेश का। तो आंसर हो जाएगा इसका ब। अगला देखिए, राजस्थान में ब्रह्मा जी का मंदिर स्थित है अजमेर, पुष्कर, पाली या करौली। तो कहाँ पर है? कहाँ पर होगा? पुष्कर में। कहाँ पर होगा? पुष्कर में। और ये राजस्थान का ही नहीं, विश्व का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर है, याद रखना। राजस्थान का ही नहीं, विश्व का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर स्थित है पुष्कर। और पुष्कर कहाँ पर पड़ता है? अजमेर में। और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, जयसमंद झील कौन से जिले में स्थित है, ये बताना है आपको। तो सभी को पता है जयसमंद झील कौन से जिले में स्थित है, कौन से जिले में? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बाड़मेर, जालोर। तो कहाँ पर है? उदयपुर। कहाँ पर है? उदयपुर। अब ये देखिए कि ये कौन से खारे पानी की या मीठे पानी की झील है? तो ये है मीठे पानी की झील है। इसका जो मूल नाम है वो डेबर है। क्या नाम है? डेबर। इसका निर्माण करवाया था जय सिंह ने। किसने करवाया था? जय सिंह। ये याद रखना है, महाराणा जय सिंह ही है ना। महाराणा जय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था 1711 से लेकर 1720 ईस्वी तक।
है ना, इसके मध्य करवाया गया था इसका निर्माण। और जय सिंह ने निर्माण करवाया था, इसलिए इसका नाम भी क्या पड़ गया, जयसमंद। और यह एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित कह लो या कृत्रिम झील कह लो, ओके, यानी कि एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की कृत्रिम झील कौन सी हो जाएगी, जयसमंद। और ये पिछली बार REET में क्वेश्चन आया भी था। तो ये आज के सोलह क्वेश्चन है, करिए और बताइए कमेंट सेक्शन में आपके कितने सही हुए। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस भी करें ताकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपको मिल सके। Thank you.